जेहन दोस्तों, वेलकम टू दी लाफ्ट डेस क्लासेश, आज हम जीके ट्रिक्स देखते हैं, जीके ट्रिक्स जिसमें आपको, मैं बताऊंगा कि भारत की जो बॉंडरी लाइन से, वो किस-किस देश के साथ जुड़ी हुई है, और भारत के कौन-कौन से राज उन बॉंडर आपकानिस्तान दिख रहा है, चाइना दिख रहा है आपको, नेपाल दिख रहा है, बांगला देश दिख रहा है, और मैमार दिख रहा है, और भुटान, जो सेविन कंट्री से यह अपने भारत की भारत देश के साथ में सिमाय साजा कर रही है, मतलग कि बॉंडरी साजा कर तो सबस्केल हम यह जो बॉंडरी देश के साथ पर किती बॉंडरी लग रही है उसके अपने लेंथ देख लेगते है कि कौन सा देश किती लेंथ सेहर करा इंडिया के साथ में तो उसके लिए हम सीधे एक सौट्रीक है जो कि बच्छान में M.B.A. बच्छान में M.B.A. तो B.A. से आपने बांगलादेश ले लिया जिसकी बॉडर है 4,006 किलोमेटर वही अगर चाइना की बात करते हैं 3,488 किलोमेटर पाकिस्तान है 3,323 किलोमेटर और नेपाल है 1,751 किलोमेटर मेमार 1,643 किलोमेटर वी से भुतान 699 किलोमेटर और A. से 106 किलोमेटर तो आप अकर बच्पन में M.B.A. से याद रखते हैं तो आपको जो हाइस से लोवेस्ट की साइड में आप जाते ही दिखोगे चलिए तो टोटल भी आप देख लिए कि 15,106 किलोमेटर है चलिए आगी बढ़ते हैं अब हम कंट्री की साथ में कौन-कौन से इस्टेट बांडरी सेयर करते हैं उनकी सोट्रिक्स देखते है तो सबस पहले है पाकिस्तान तो पाकिस्तान को आप याद रखिए पंडित जी तो आप साब को याद रखिए तो इसको तो आप नॉर्मली याद रख सकते हैं असानी से क्योंकि एक ही सबस्क्रामांज से कख सकते हैं वो हमाले पेखिए तो आप जम्मख़ का सपीर सिपाई को तो ? हमाले को आप सबस्तान कि तो आप इसे क्योंकिति तो आप नेपाल के एक नाम है सुबु तो सुबु सी याद रखिये S सिक्किम, U से उत्तरपरदेश, B से बिहार, B से बंगाल, U से उत्राखने चलिए, आगे देखते हैं नेक्स्ट वाली कंट्री जो कि बंगलादेश तो बंगलेश का आपको टाइम याद रखना है, A.M.P.M. तो आप टाइम से तिरपुरा कर लीजिए A से आसम कर लीजिए, M से मिज़ा कर लीजिए, P से पस्चिम बंगाल कर लीजिए, M से मेगालेया कर लीजिए दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो पिलिक्स लाइक से और सब्सक्राइब करें झिंस